हेलो मेरी क्लास के प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, भाइयों एवं बहनों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के very very most important question. अगर आप MPPSC, MP police, MPSI, महिला पर्यवेक्षक, पटवारी भर्ती परीक्षा की तैयारी करना चाहते हो तो आप सभी हमारे इस लेक्चर को जरूर देखें और लेक्चर के लास्ट में अपना स्कोर कमेंट करके बताएं आपने कितने सही आंसर दिए। आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए एक आवश्यक सूचना। मेरी क्लास की प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, भाइयों बहनों, आपके Lucky sir पढ़ाते हैं रोज रात को नौ बजे Unacademy पर मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, सामान्य विज्ञान, सामान्य गणित, रीजनिंग। अतः आप सभी घर बैठकर तैयारी करना चाहते हैं तो Lucky sir की क्लास को अटेंड जरूर करें। क्लास अटेंड करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, Lucky sir को Unacademy पर फॉलो करें, आपको हमारी क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मेरे भाइयों बहनों, अगर आप Unacademy पर मध्य, Unacademy पर मध्य प्रदेश के टॉप एजुकेटर से पढ़ना चाहते हो तो Subscription लें। Subscription लेने के लिए बच्चों वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, Subscription लिंक है, Subscription लिंक पर क्लिक करें, Subscription लें बच्चों। और Subscription लेने के लिए रेफर कोड यूज करना है Lucky sir. अभी हमारे पास ऑफर चल रहा है, अगर आप Unacademy का Subscription लेते हो एक साल का तीन महीने अतिरिक्त मिलेंगे, दो साल का लोगे चार महीने अतिरिक्त मिलेंगे। Subscription लेने के लिए कोड यूज करना है Lucky sir. बच्चों आपको सिलेक्ट योर गोल करना है MPPSC Vyapam. अगर आप Unacademy का Subscription लेते हो, Unacademy पर करंट अफेयर्स की वर्चस्व मैगजीन मिलेगी, यहाँ पर आपको करंट अफेयर्स कवर करा दिया जाएगा। मेरे भाइयों बहनों, अगर आप Unacademy का Subscription लेना चाहते हो, उपरोक्त हमारे प्लान है, कोई सा भी प्लान सिलेक्ट करें, Subscription लें। Subscription लेने के लिए रेफर कोड यूज करना है Lucky sir. मेरे भाइयों बहनों, अगर आप Unacademy का Subscription लेते हो तो Unacademy पे कोई सा भी बैच स्टार्ट होता है, आप किसी भी बैच को ज्वाइन कर सकते हो, किसी भी एजुकेटर की क्लास को। अतः आप सभी Subscription जरूर लें। Subscription लेने के लिए कोड यूज करें Lucky sir. तो मेरे भाइयों बहनों, अगर आप Unacademy का Subscription लेना चाहते तो अभी हमारे पास चौबीस तारीख तक ऑफर चल रहा है। दो साल का Subscription सोलह हज़ार रुपये वाला आपको कितने में मिलेगा? सोलह हज़ार रुपये वाला Subscription मिलेगा आपको बारह हज़ार दो सौ चालीस रुपये में। तो Subscription जरूर लें। अब करते हैं आज के लेक्चर को स्टार्ट। आज देखिए मेरे भाइयों बहनों, यहाँ पे मैं फोर्टी थ्री क्वेश्चन कर चुके हैं प्रीवियस वीडियो में, हम यहाँ पे डिस्कस अब करेंगे यहाँ से चवालीस, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है स्क्रीन पर, उम्मीद करते हैं आप सभी करेक्ट आंसर देंगे। दो हज़ार सात का आठवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ? अगर आप आंसर जानते हैं तो आप सभी छात्र यहाँ पे करेक्ट आंसर देंगे, कोई भी गलत आंसर नहीं देगा। नोट कर लें, आंसर जानते हैं तो आप सभी करेक्ट आंसर देंगे, कमेंट करके बताएं फोर्टी फोर का करेक्ट आंसर क्या होगा। नोट कर लो, डी आंसर यहाँ पे करेक्ट होगा, न्यूयॉर्क होगा, ठीक है। दो हज़ार सात का आठवां विश्व हिंदी सम्मेलन न्यूयॉर्क में होगा। अगर आपसे क्वेश्चन आ जाए दो हज़ार बीस का, दो हज़ार बीस का बारहवां हिंदी विश्व सम्मेलन कहाँ पे हुआ, तो नोट कर लो हुआ था आपका देवास मध्य प्रदेश में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? देवास मध्य प्रदेश में हुआ बच्चों आपका दो हज़ार बीस का बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ पे हुआ? देवास मध्य प्रदेश। नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा, very very most important question है, आप सभी के एग्जाम में आ सकता है।
जो गुस्सा कौन से रस का स्थायी भाव है? कोई बता सकता है? 45 का बच्चे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? 15 सेकंड का समय है आप सभी के पास, उम्मीद करते हैं कि आप सभी यहाँ पे करेक्ट आंसर देंगे, ठीक है। जो गुस्सा कौन से रस का स्थायी भाव है? क्वेश्चन नंबर 45, समय स्टार्ट होता है आपका अब। नोट कर लो यहाँ पे मेरे भाइयों बहनों, यहाँ पे ए ऑप्शन आप सभी का करेक्ट होगा, भीभत्स रस यहाँ पे राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं 46, कोई भी बालक एवं बालिकाएं यहाँ पे गलत आंसर नहीं देंगे। Very very most important question है, आपके एग्जाम में आ सकता है। छंद की रचना किसके द्वारा की जाती है? कोई बताएगा? 46 का बच्चे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? छंद की रचना किसके द्वारा की जाती है? 46, उम्मीद करते हैं मेरे भाइयों बहनों यहाँ पर अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। नोट कर लो यहाँ पे ए ऑप्शन बच्चे यहाँ पे करेक्ट होगा, गणों की समायोजन से। नोट कर लो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 46 का ए ऑप्शन यहाँ पे राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं 47, कबीर के गुरु कौन थे? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, उम्मीद करते हैं कि आप सभी करेक्ट आंसर देंगे। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कबीर के गुरु कौन थे मेरे भाई बहनों, very very most important question है यहाँ पर। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन का नोट कर लें, यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट है आप सभी का। कबीर के गुरु का नाम क्या था? रामानंद, यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर स्क्रीन पर है आज का अड़तालीसवां, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट, बहुत ही प्यारा है, एग्जाम में आ सकता है। राष्ट्रीय वयोश्री योजना का शुभारंभ कब किया गया था? कोई बताएगा? क्वेश्चन नंबर स्क्रीन पर है 48। उम्मीद करते हैं मेरे भाइयों बहनों यहाँ पर अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा, ठीक है। नोट कर लो 48 का मेरे भाइयों बहनों, यहाँ पे बी ऑप्शन आप सभी का करेक्ट होगा, 1 अप्रैल 2017 यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं 49। उम्मीद करते हैं कि आप सभी करेक्ट आंसर देंगे। Very very most important question, इस क्वेश्चन पे आप सभी स्टार लगा लें। वह संविधान संशोधन जिसके तहत जीएसटी पारित किया गया, very very most important question है। आप में से बताए कोई किस संविधान संशोधन के तहत भारत में जीएसटी लागू हुआ? 49। उम्मीद करते हैं कि आप सभी करेक्ट आंसर देंगे। नोट कर लो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, आपका एक सौ बाईसवां, ठीक है। सबसे पहले अगर क्वेश्चन आ गया आपके एग्जाम में, मान लो भारत के किस राज्य में सबसे पहले जीएसटी लागू हुआ तो असम होगा। अगर पूछ लिया कि विश्व में सबसे पहले किस देश में जीएसटी लागू हुआ, देश की बात की जाए तो फ्रांस होगा। अगर भारत के राज्य की बात की जाए तो आपका असम होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पर, कब पारित हुआ था यह, तो यहाँ पे नोट कर लो, very very most important, Rajya Sabha में 3 अगस्त 2016 को पारित हुआ, जबकि लोकसभा में 6 अगस्त 2016 को यह पारित हुआ था जीएसटी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दे स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर पचासवा। कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा मेरे भाई बहनों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ सकत। वर्तमान में राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या क्या है, कोई बता सकता है? 50 का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। समय स्टार्ट हो चुका है आपका अब।
यहाँ पे नोट कर लो, ए ऑप्शन करेक्ट होगा आपका 250 यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर इक्यावन बा, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। वर्मी कंपोस्टिंग किससे की जाती है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सका 51, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा, नोट कर लो। यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो, कृमि या खाद या केंचुआ खाद को बोलते हैं आपका वर्मी कंपोस्टिंग, ठीक है, केंचुआ खाद भी बोलते हैं इसी को। क्वेश्चन नंबर बावन बाय स्क्रीन पर, उम्मीद करते हैं कि आप सभी करेक्ट आंसर देंगे, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ सकता है। निम्न में से कौन सा दर्रा पश्चिमी घाट पर्वतमाला में स्थित है? नहीं है, शब्दों को समझे, नहीं है। आपके पास चार ऑप्शन है, उम्मीद करते हैं कि आप सभी करेक्ट आंसर देंगे, नोट कर लो मेरे भाइयों बहनों। यहाँ पे आपका ए ऑप्शन करेक्ट होगा, पीपली घाट यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर 53। उम्मीद करते हैं कि आप सभी करेक्ट आंसर देंगे। स्वामी विवेकानंद का मूल नाम क्या है? Very very most important question है, आप में से कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। आपको बताना है सुभाष चंद्र स्वामी, सॉरी स्वामी विवेकानंद की बात चल रही, स्वामी विवेकानंद का मूल नाम क्या था, कोई बताएगा? 53 का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, यहाँ पे नोट कर लो, ए ऑप्शन करेक्ट है आप सभी का, नरेंद्र नाथ दत्त यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें 54। उम्मीद करते हैं कि आप सभी यहाँ पे करेक्ट आंसर देंगे। यहाँ पर अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है मेरे भाई बहनों, प्रॉमिस करो आप में से यहाँ पे कोई भी गलत आंसर नहीं देगा, ठीक है। स्टार लगा लें इस क्वेश्चन पे, very very most important question है। भिलाई लौह इस्पात संयंत्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई है? अगर आप आंसर जानते हैं तो सभी छात्र कमेंट करके बताएंगे, स्टार लगा लो, very very most important question है। यहाँ पे नोट कर लो मेरे भाई बहनों, आपका बी ऑप्शन करेक्ट है, यहाँ पे रूस यहाँ पे राइट आंसर होगा, रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 55। उम्मीद करते हैं मेरे भाइयों बहनों यहाँ पर अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ रहा हो कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। कौन सी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से गुजरती है? कोई बताएगा? 55 का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर जानते हैं तो आप सभी कमेंट करके बताएं कौन सी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से गुजरती है। तो नोट कर लो यहाँ पे बी ऑप्शन आप सभी का करेक्ट होगा, आपका कर्क रेखा यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। आज का लास्ट क्वेश्चन लगा देते हैं बच्चे स्क्रीन पर, फिर इसके बाद मिलेंगे हम आपसे अगली वीडियो में, ठीक है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ सकता है तो नोट कर लें। तेलों के हाइड्रोजनीकरण में प्रयुक्त उत्प्रेरक क्या है? ठीक है, P T N I M O F E, कोई बता सकता है क्वेश्चन नंबर छप्पन का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? Very very most important question है, आपके एग्जाम में यहाँ से आता है, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा, ठीक है। तो पंद्रह सेकंड का समय आप सभी के पास, ठीक है, पंद्रह सेकंड का समय आप सभी के पास, कोई भी बालक बालिकाएं गलत आंसर नहीं देंगे, नोट कर लो। छप्पन का आपका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, आपका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, एन आई यानी निकल यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो मेरे भाइयों बहनों, अब आप लोग हमें लास्ट में अपना स्कोर कमेंट करके बताएं आपने कितने सही आंसर दिए, ठीक है। मेरे भाइयों बहनों, अगर आप पहली बार Lucky sir की क्लास देख रहे हो बच्चों तो कमेंट करके बताएं आपको Lucky sir का पढ़ाने का तरीका कैसा लगता है बच्चों, एवं अपना स्कोर हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपने कितने सही आंसर दिए। अगर आप पहली बार Lucky sir की चैनल पर आप लेक्चर देख रहे हो बच्चों तो आप सभी Lucky sir की यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको अगली हमारे लेक्चर का नोटिफिकेशन मिल जाए। हम आपसे फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you, जय माता दी। यहाँ पे नोट कर लें, बी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट होगा।